वित्त मंत्री nirmalasitharaman मंगलवार को वित्त वर्ष 2024 से 25 के लिए अपना लगातार सातवां बजट पेश करके इतिहास रचने वाली हैं। इस तरह वह पूर्व प्रधानमंत्री मोरारजी देसाई का रिकॉर्ड तोड़ देंगी। हालांकि सबसे अधिक बार बजट पेश करने का रिकॉर्ड अब भी देसाई के पास ही है। बजट के बीच उद्धव गुट के सांसद Sanjay Raut ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर बड़ा बयान दिया है। Sanjay Raut ने कहा, यह बजट एनडीए सरकार का पहला बजट है, मोदी सरकार का पहला नहीं है। हम देखना चाहते हैं कि Nitish Kumar और चंद्रबाबू नायडू कितना प्रभाव डालेंगे। अगर अच्छा बजट होगा तो हम स्वागत करेंगे। इस देश में बेरोजगारी है, महंगाई है और जीएसटी है। सीतारमण अगले महीने 65 वर्ष की हो जाएंगी। उन्हें 2019 में भारत की पहली पूर्णकालिक महिला वित्त मंत्री नियुक्त किया गया था, जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अपनी सरकार के दूसरे कार्यकाल की शुरुआत की थी। तब से लेकर अब तक उन्होंने इस साल फरवरी में प्रस्तुत किए गए अंतरिम बजट सहित कुल 6 बजट पेश किए हैं। वित्त वर्ष 2024 से 25 यानी कि अप्रैल 2024 से मार्च 2025 तक का पूर्ण बजट उनका लगातार सातवां बजट होगा। इस प्रकार वह मोरारजी देसाई के रिकॉर्ड को पीछे छोड़ देंगी, जिन्होंने उन्नीस सौ उनसठ से 1964 के बीच लगातार 5 पूर्ण बजट और एक अंतरिम बजट पेश किया था। बता दें कि स्वतंत्र भारत का पहला आम बजट 26 नवंबर 1947 को देश के पहले वित्त मंत्री आर के षण्मुखम चेट्टी द्वारा पेश किया गया था। पूर्व प्रधानमंत्री मोरारजी देसाई ने प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू और बाद में प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री के कार्यकाल में वित्त मंत्री के रूप में कुल 10 बजट पेश किए। पूर्व वित्त मंत्री पी चिदम्बरम ने 9 बार बजट पेश किया। प्रणब मुखर्जी ने वित्त मंत्री के रूप में अपने कार्यकाल के दौरान 8 बजट प्रस्तुत किए। पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह ने 1991 से 1995 के बीच लगातार 5 बार बजट पेश किया, जब वह पी वी नरसिम्हा राव सरकार में वित्त मंत्री थे।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।